हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम आपको जो है बताएंगे कि किस प्रकार जो है आप टमाटर की कटिंग लगा सकते हैं, उसके क्या फ़ायदे हो सकते हैं आपको टमाटर की कटिंग लगाने के, और आपको जो है किस प्रकार से उसको लगाना है, किस प्रकार से केयर करनी है। दोस्तों देखिए, जब मैं जो है नर्सरी पे गया तो मैंने पूछा कि मुझे बेल वाला टमाटर चाहिए। उन्होंने कहा इस सीज़न के लिए ख़त्म हो चुका है। तो मेरे पास इस प्रकार से जो है पिछले साल का ये पौधा खड़ा हुआ था, यानी कि सितंबर से लगभग सितंबर का। तो मुझे लगा कि क्यों ना मैं इसमें आजमा सकूं कि मैं किस प्रकार से जो है एक अपने पौधे तैयार कर सकता हूं, क्योंकि ये पौधे जो है मेरे बहुत ज़्यादा फ्रूटिंग दे रहे थे। इसलिए जो है मैंने क्या किया, तो मैंने इसको जो है कटिंग से लगाने का फ़ैसला किया और मैंने पहले आजमाया हुआ है ये तरीका, और ये बहुत ही उचित समय चल रहा है, बढ़िया समय चल रहा है। आप कटिंग इसकी लें और जो है आप कभी भी कटिंग लें तो हार्ड टहनी की कटिंग ना लें। इस प्रकार से जो है छोटे-छोटे जो है न्यू बर्ड्स की कटिंग जो बिल्कुल कच्ची होती है वह जो है लें, जो है आपकी बहुत ही जल्दी जड़ पकड़ जाएंगी। और आपने लगानी किस तरीके से, इसका फ़ायदा क्या होगा दोस्तों? इसका फ़ायदा ये होता है, जैसे आपका पिछला पौधा होता है, यानी कि अच्छा पौधा होता है, यदि यदि आपको किसी पड़ोसी के घर भी अच्छा पौधा मिल जाए तो वहाँ से भी आप कटिंग ले आएँ। जिस प्रकार से हम नींबू या किसी फूल की कटिंग लगाते हैं, उससे क्या होता है, यदि हमारा पौधा अच्छा है तो वह जब बहुत बड़े-बड़े उसी प्रकार से फल देता है। टमाटर के भी यही बात है, यदि आपकी कटिंग जहाँ से आपने ली है वह पौधा जो है बहुत अच्छा है, तो वह भी आपकी कटिंग वाला पौधा जो आप कटिंग से तैयार करते हो वह पौधा भी जो है अच्छा फ्रूट देगा, अच्छा आपको टमाटर खाने को मिलेंगे। ये पत्ते इसलिए हटा रहे हैं दोस्तों कि भी जिस तरीके से जो है इसकी अभी जड़ें नहीं चली और उनको जो है पोषक तत्वों की ज़रूरत पड़ती है टहनी को भी बढ़ने के लिए, तो वह जो है उनको ज़्यादा खाने की ज़रूरत ना पड़े, इसलिए जो है पौधे पर ज़्यादा भार ना पड़े और वह जो आसानी से ग्रो कर जाए। इसलिए जो है आप इन टहनियों को जो बड़े आराम से बड़े ध्यान से हटा दें, जिससे कि आपका पौधा जो है जल्दी ग्रोथ कर जाए। आप खुद देखेंगे कि दोस्तों यदि आप टहनी से उगाते हैं, मुझे इसीलिए ज़रूरत पड़ी क्योंकि मैं जो है नर्सरी पे गया था और वहाँ से मुझे यह वैरायटी नहीं मिली। कहते हैं इस साल के लिए जो पौधे हमने सेल करने थे ये वैरायटी तो हम कर चुके हैं, अब हमारे पास अवेलेबल नहीं है। तो मैंने सोचा कब यह समस्या जो है काफ़ी लोगों के सामने होगी, तो मैं क्यों ना जो है ये ग्रो करके दिखा दूँ, आप लगा के दिखा दूँ कि भी इसमें भी जो है टमाटर की कटिंग भी आसानी से लगाई जा सकती है और आप जो है साल भर बड़े आसानी से जो है अपने घर में ही टमाटर पा सकते हैं। देखिए दोस्तों, ये मैं जो है नीचे थोड़ा सा पत्ते डाल रहा हूँ ताकि जो है हमारा जो हमने छेद किया डिस्पोज़ल में वह बंद ना हो जाए, मिट्टी जो है हमारी उसी प्रकार पानी जो है हमारा ड्रेनेज बना रहे और पानी अच्छे से ड्रेन होता रहे। दोस्तों ये देख लीजिए, आप खुद देख लें किस प्रकार से जो है हम इसमें मिट्टी हमने डालनी है। वर्मी कंपोस्ट लें या फिर आप जो है उसमें भी लगा सकते हैं कोकोपीट में या मॉस ग्रास में, जिससे कि जो है आपका पौधा जल्दी ग्रोथ करें। लेकिन यदि आप नॉर्मल मिट्टी में लगा देंगे टमाटर जो है तब भी जो है आसानी से ग्रो कर जाएगा। इसको लगाना बड़ी ही सावधानी से, क्योंकि इसका पौधा जो है बड़े कच्चा होता है। और एक बात का और ध्यान रखें, इसको छाया में रखें। इसको अच्छे से लगाने के बाद दोस्तों छाया में रखें। यदि आप पौधा धूप में रख देते हैं तो आपका जो है ख़राब हो जाएगा और आप जो है इस प्रकार से टमाटर जो है ग्रो नहीं कर पाएंगे। एक बार दोस्तों यह जो है पौधा हमारे मुरझा जाएंगे लगने के बाद, लेकिन जो है धीरे धीरे दोबारा से पकड़ देंगे अच्छे से। अब ये जो है काफ़ी अच्छी वैरायटी है, मेरे पास दो तीन सालों से है और इसको मैं हर साल जो है इसी तरीके से ग्रो कर लेता हूँ, यानी कि कटिंग से। आप भी जो है इसी प्रकार मैंने इसको ग्रो किया हर साल, आप भी इसी तरीके से इसको जो है अच्छे से ग्रो करें ताकि आप जो है भर भर के टमाटर लें घर पर। और इसमें जो है सबसे बड़ी बात यह है कि यह बेल वाली वैरायटी है और बेल वाली वैरायटी की खासियत ये होती है कि जैसे ही सर्दियाँ ख़त्म होती हैं तो यह दौड़ने लगते हैं और बहुत स्पीड से जो है इसमें टमाटर आने लगते हैं। आप जो है इसमें बहुत ज़्यादा पानी ना दें, आप इसमें मॉइस्चर तो सिर्फ बनाए रखें, मॉइस्चर का ख़ास तौर पे ध्यान रखें। बहुत ज़्यादा पानी दे देंगे तो क्या होगा, आपका पौधा जो है जो मिट्टी में है साइड वह जो है गल कर ख़त्म हो जाएगा। इसलिए जो है मैंने नीचे पानी डालकर ऊपर जो है थोड़ा थोड़ा मिट्टी डाल रहा हूँ ताकि नीचे जो है अच्छे से मेंटेन रहे, ड्रेनेज सिस्टम भी सही बना रहे और नीचे मॉइस्चर बना रहे। सबसे बड़ी बात है मॉइस्चर बहुत ज़रूरी है किसी भी पौधे के लिए। और यदि पानी खड़ा रहेगा तो फिर जो है आपके कटिंग जो है बिल्कुल ख़राब हो जाएगी। और इस प्रकार से आप देखिए किस प्रकार मैं उस समय मेरा चैनल नहीं था और भर भर के टमाटर जो है हमारे घर आते थे, एक ही एक दो। दोस्तों, आप हमारी वीडियो को शेयर ज़रूर करते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त होता रहे।